हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इब्राहिम और Arham की मामा और आज हम उन दोनों का फेवरेट breadpizza बनाने की आपको रेसिपी बताने लगे हैं। बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई इतनी मेहनत नहीं है। सबसे पहले आपने एक फ्राई पैन लेना है, उसमें आपने दो ब्रेड के स्लाइस ले लेने हैं और एक तो पूरा आ जाएगा, दूसरे को आप कट करके एडजस्ट कर लें कि वो पैन में कम्प्लीटली सेट हो जाए। जब आप इसका साइज़ मेज़र कर लें, आप ये स्लाइसेस को निकाल लें और साइड पर रख दें। अब एक बोल में आप दो अंडे ले लें, एक एक करके पहले एक अंडा डालें, फिर दूसरा अंडा डालें, फिर इसके अंदर थोड़ा सा नमक डालना है, आपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है, थोड़ी सी मिक्स हर्ब्स डालनी है और थोड़ी सी ब्लैक पेपर डालनी है। इसको अच्छी तरह बीट कर लें। थोड़ा सा ये फोमी फोमी फ्लफ़ी फ्लफ़ी सा जब बीट हो जाएगा, ये देखें कितना फोमी फोमी सा ऊपर इसके झाग आ गई है। अब इसको भी हम साइड पर रख देते हैं। अब एक पैन लें, उसमें एक टेबल स्पून ऑयल डालें। अब एक ब्रश लेके उसको अच्छी तरह ग्रीस कर लें। अब इसके अंदर आपने वो जो बीटन एग था ना, एग का मिक्सचर, उसको डाल देना। फिर उसके बाद आपने वो जो ब्रेड का एक पूरा स्लाइस रखा था उसको सेट कर लेना पैन के साथ और उसके बाकी जो पीसेस एक ब्रेड के हमने रखे थे उसको अच्छी तरह आपने इसके साइडों पे पूरा एडजस्ट कर लेना कि पैन में पूरा आ जाए। अब इसको आपने कवर करके फाइव मिनट्स के लिए कुक करना है। फाइव मिनट्स के बाद आपने फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और ये इस तरह से देखें ये आपका ऑमलेट और वो ब्रेड सी बन जाएगी। अब आपने उसको फोल्ड करना है। अब आपने इसके ऊपर ज़रा सी पिज़्ज़ा सॉस बनानी है, बनी बनाई ले लें या ख़ुद बना लें, आपकी मर्ज़ी है। आपने इसे पिज़्ज़ा सॉस जो सी है वो इसके ऊपर स्प्रेड करनी है। थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ डाल दें। अब इसके ऊपर आप अपनी मर्ज़ी की वेजिटेबल्स डाल दें। मेरे पास सारी वेजिटेबल्स हैं, कैप्सिकम, बेल पेपर्स वगैरह सब कुछ है। चिकन सॉसेजेस डाल दें, सॉसेजेस डाल दें, ibbi Arham को सॉसेजेस अच्छे लगते हैं। थोड़ा सा ब्लैक ऑलिव डाल दें, ज़रा कलरफुल हो जाता है। मैंने इस तरह मिक्स पेपर्स डाली हैं और ऊपर अब इसके थोड़ी सी सीजनिंग कर दें ब्लैक पेपर के साथ, पेपरिका पाउडर के साथ, आपकी मर्ज़ी है। आप इसमें थाइम ऑरिगेनो जो भी आपने डालना डाल दें। अब हल्का सा फ्लेम को टर्न ऑन करें और उसको फाइव मिनट्स के लिए दोबारा कवर करके कुक कर लें। ये जी आपका bread omelette pizza रेडी है। ये मेरे बच्चों को बहुत बहुत पसंद है और ibbi Arham ने मुझे कहा था कि ये मामा ये वाली रेसिपी चैनल पे दें, तो ये मैं आप लोगों के लिए ले आई हूँ। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको इसका बहुत मज़ा आएगा। ये ब्रेकफास्ट में भी बहुत अच्छा है, एक्स्ट्रा टाइम में भी बहुत अच्छा है और ये बहुत मज़े का है।
ये देखें, ये बिल्कुल पिज़्ज़ा लग रहा है। छोटे बच्चों को तो ये बहुत अच्छा लगता है। ज़रूर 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 ट्राई कीजिएगा और फिर मुझे बताइएगा, कमेंट करके बताइएगा आपके बच्चों को ये अच्छा लगा कि नहीं अच्छा लगा। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।